हेलो बच्चों, मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Hindi ki padhaai पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम लोग क्लास सेवन का Hindi book Vasant 2 का पाठ नंबर छः रक्त और हमारा शरीर, इस पाठ को देखने जा रहे हैं। इस पाठ में हम लोग शब्दार्थ सहित इस पाठ की व्याख्या को देखेंगे। बच्चों, इस पाठ के जो लेखक हैं उनका नाम है यतीन अग्रवाल जी। यतीन अग्रवाल जी इस पाठ को एक निबंध के रूप में लिखे हैं और इस पाठ के द्वारा वो बताना चाहते हैं कि रक्त हमारे शरीर के लिए कितना आवश्यक है, रक्त में कौन-कौन से कण पाए जाते हैं तथा रक्त दान करना किसी को जीवन दान जैसा ही है। तो आइए हम लोग इस पाठ को देखते हैं इस वीडियो में। पाठ का नाम है रक्त और हमारा शरीर। दिव्या अनिल की छोटी बहन है। दिव्या अनिल की छोटी बहन है। यूँ तो वह शुरू से ही कमज़ोर है, लेकिन इधर कुछ दिनों से उसे हर समय थकान महसूस होती है, होती रहती है। मन किसी काम में नहीं लगता, भूख भी पहले से कम हो गई है। अस्पताल में उसे डॉक्टर ने देखा तो कहा, लगता है दिव्या के शरीर में रक्त की कमी हो गई है। तो अनिल की छोटी बहन का नाम दिव्या है, जो कि इस बीच थोड़ा थकान महसूस कर रही है और कमज़ोर हो गई है। जब डॉक्टर से दिखाती है तो डॉक्टर डॉक्टर अस्पताल में बोलते हैं कि इसके शरीर में लगता है रक्त की कमी हो गई है। तो बच्चों, रक्त का मतलब क्या होता है? रक्त का मतलब होता है खून, यानी उसके शरीर में खून की कमी हो गई है। यह कहकर उन्होंने दिव्या को रक्त की जांच के लिए पास के एक कमरे में भेज दिया। वहां अनिल को अपनी जान पहचान की डॉक्टर दीदी दिखाई दी। तो अनिल जो उसका भाई है, जब रक्त के जांच करने के लिए डॉक्टर बोलता है और बगल के कमरे में जाता है तो वहाँ उसे उसके जान पहचान की एक डॉक्टर दीदी दिख जाती है। डॉक्टर दीदी ने कहा, कहो अनिल, कैसे आना हुआ? अनिल ने बताया कि डॉक्टर ने दिव्या को खून की जांच के लिए आपके पास भेजा है। इतना सुनते ही डॉक्टर दीदी ने दिव्या की उंगली से रक्त की कुछ बूंदें एक छोटी सी शीशी में डाल दी। बच्चों, शीशी होता है कांच का बना हुआ एक पतला सा डब्बा, उसको शीशी कहा जाता है, और स्लाइड पर लगा दी। तो स्लाइड क्या होता है बच्चों? कांच का एक आयताकार टुकड़ा होता है। इस तरह का कांच का एक आयताकार टुकड़ा होता है जिसको कि स्लाइड कहते हैं। इस पर ब्लड को रख करके और उसका टेस्ट किया जाता है और फिर उसको माइक्रोस्कोप के अंदर देखा जाता है, तो उसे हम स्लाइड कहते हैं।
तो उस पर रक्त को डाल करके वो जांच करने लगी। कौन? डॉक्टर। फिर अनिल से बोली, अनिल तुम कल अस्पताल से रिपोर्ट ले जाना। अगले दिन अस्पताल पहुंचकर अनिल ने डॉक्टर दीदी के कमरे के दरवाजे पर दस्तक दी। तो दस्तक देने का मतलब क्या होता है बच्चों? दस्तक देने का मतलब होता है खटखटाना, यानी कि उसने अगले दिन डॉक्टर दीदी के दरवाजे को खटखटाया। भीतर से आवाज़ आई, आ जाओ। भीतर का मतलब होता है अंदर से, अंदर से डॉक्टर दीदी ने आवाज़ दिया, आ जाओ। अनिल ने कमरे में प्रवेश किया तो, तो आप इस पिक्चर में देख रहे हैं कि एक डॉक्टर दीदी है जो कि दिव्या और अनिल वहाँ बैठे हैं। तो दिव्या का टेस्ट करने के लिए उसके उंगली से खून का सैंपल लेती है। फिर इस पिक्चर में आप देख रहे हैं ये परख नली है, इसको परख नली बोलते हैं, जिसमें कि इसी को यहाँ पर सीसी कहा गया है, इसको परख नली बोलते हैं। इसमें खून को रखा जाता है जांच के लिए। डॉक्टर दीदी ने सूक्ष्मदर्शी द्वारा एक स्लाइड की जांच कर रही थी। डॉक्टर दीदी क्या कर रही थी? सूक्ष्मदर्शी के द्वारा उस खून को जांच रही थी। दीदी के इशारे से, सूक्ष्मदर्शी का मतलब होता है बच्चों एक यंत्र जिससे छोटी से छोटी चीज़ भी बड़े रूप में दिखाई देती है, उसे हम सूक्ष्मदर्शी कहते हैं। दीदी के इशारे से वह पास रखी एक कुर्सी पर बैठ गया। कौन? अनिल। स्लाइड की जांच पूरी होने पर डॉक्टर दीदी ने साबुन से हाथ धोए और तौलिए से पोंछते हुए बोली, अनिल दिव्या को एनीमिया है। तो एनीमिया बता रही हैं डॉक्टर दीदी। एनीमिया का क्या होता है बच्चों? खून की कमी से होने वाली एक तरह का बीमारी है, उसका नाम होता है एनीमिया। चिंता की बात नहीं है, कुछ दिन दवा लेगी तो ठीक हो जाएगी, ऐसा डॉक्टर दीदी बताती है। अनिल के मन में जिज्ञासा हुई, वह बोला, दीदी एक सवाल पूछूं? तो जिज्ञासा का मतलब होता है बच्चों जानकारी, जानने की इच्छा किसी चीज़ का। तो अनिल को कुछ जानने की इच्छा हुई, इसलिए वो डॉक्टर दीदी से बोलता है कि क्या मैं एक बात पूछूं? हाँ हाँ क्यों नहीं, डॉक्टर दीदी ने कहा। एनीमिया से आपका क्या मतलब है दीदी? उसने पूछा। यह जानने के लिए तुम्हें रक्त के बारे में जानना होगा, डॉक्टर दीदी ने कहा। तो डॉक्टर दीदी अब उसे रक्त के बारे में विस्तार से बता रही है। तो आइए क्या बताती है वो। फिर बोली, अनिल देखने में रक्त लाल द्रव्य के समान दिखता है। द्रव्य मतलब होता है बच्चों लिक्विड के समान, किंतु इसे सूक्ष्मदर्शी के द्वारा देखे तो वह भानुमति के पिटारे से कम नहीं है। तो बच्चों भानुमति का पिटारा क्या होता है? एक ऐसा बक, बक्सा जिसके अंदर बहुत अलग अलग भांति भांति की वस्तुएं, अलग अलग तरह की वस्तुएं एक ही बक्से में रखा हुआ हो। तो वो रक्त को बोलती है कि अगर तुम माइक्रोस्कोप से देखोगे तो तुम देखोगे कि इसमें एक जो रक्त बाहर से एक दिखता है उसके अंदर कई तरह की चीज़ हैं, इसलिए भानुमति के पिटारे से कम नहीं है। मोटे मोटे तौर पर इसके दो भाग होते हैं। एक भाग वह तो हो, वह जो तरल है जिसे हम प्लाज्मा कहते हैं। तो एक लिक्विड पार्ट होता है ब्लड का, जिसे कि प्लाज्मा कहते हैं, डॉक्टर दीदी बता रही है। दूसरा वह जिसमें छोटे बड़े कई तरह के कण होते हैं। कण मीन्स होता है कि सेल्स होते हैं उसमें बहुत सारे, कुछ लाल, कुछ सफ़ेद और कुछ ऐसे जिनका कोई रंग नहीं, जिन्हें बिंबाणु कहते हैं। तो बोल रही है कुछ जो उसमें कण होते हैं वो लाल और सफ़ेद रंग के होते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जो कि जिनका कि कोई रंग नहीं होता है, तो उसे हिंदी में हम बिवान बिंबाणु और इंग्लिश में प्लेटलेट्स कहते हैं। ये कण प्लाज्मा में तैरते रहते हैं। तो ये जो तीन तरह के कण पाए जाते हैं वो लिक्विड जो उसमें होता है तरल पदार्थ प्लाज्मा उसमें तैरते रहते हैं। इतना कहकर डॉक्टर दीदी ने सूक्ष्मदर्शी के नीचे एक स्लाइड लगाई, उसे फोकस किया। फोकस करना मीन फोकस करने पर क्या होता है, सूक्ष्मदर्शी में कोई भी चीज़ का आकार बड़ा हो जाता है, तो फोकस करके वो उसका आकार को, खून के आकार को बड़ा कर दी। देखो अनिल, सूक्ष्मदर्शी द्वारा जो कण तुम्हें दिखाई दे रहे हैं ये है लाल रक्त कण। तो उसमें अनिल को देखने बोलती है, अनिल देखता है तो उसे एक कण दिखता है। तो दीदी बताती है कि ये लाल रक्त कण है। तो जब अनिल देखता है तो उसे लाल रक्त कण इस तरह से सूक्ष्मदर्शी में दिखता है। स्लाइड देख मानो आश्चर्य से उछल पड़ा था अनिल। तो जैसे स्लाइड को देखा तो आश्चर्य का मतलब होता है हैरानी से वो अनिल उछल गया, क्योंकि वो बच्चा था, उसने पहली बार ही लाल रक्त कण को माइक्रोस्कोप में देखा था। रक्त की एक बूंद में इतने सारे कण, इसकी तो वह कल्पना भी नहीं कर सकता था। वह बोला, इन्हें देखकर तो ऐसा लग रहा है मानो बहुत सी छोटी छोटी बालूशाही रख दी गई हो। तो बच्चों, बालूशाही क्या होता है? एक प्रकार का खाने वाला मिठाई होता है जिसका आकार इसी तरह से होता है, बीच में वो चपटा रहता है और चारों तरफ मोटा होता है, जो कि देखने में लाल रक्त कण की तरह ही दिखता है। तो छो, अनिल छोटा बच्चा था, उसे वो लाल रक्त कण बालूशाही की तरह दिखा। हाँ दीदी बोली, लाल रक्त कण बनावट में बालूशाही की तरह ही होते हैं, दोनों ओर गोल और दोनों तरफ अवतल, यानी कि बीच में दबे हुए। तो बोल रही हैं कि हाँ ये बालूशाही की तरह ही होता है, ये गोल होता है इस तरह से, और ये बीच में क्या होता है, बीच में इस तरह से दबा हुआ रहता है, इसका दोनों ही तरफ से कोना, जो कि आप पिक्चर में देख रहे हैं, बीच से वो दबा हुआ है, जिसको कि अवतल कहते हैं हिंदी में। इस तरह के बनावट को अवतल कहा जाता है। रक्त की एक बूंद में इनकी संख्या लाखों में होती है। तो डॉक्टर डॉक्टर दीदी बोल रही है कि अगर एक बूंद तुम देखोगे ब्लड का तो उसमें उसकी संख्या लाखों में होती है। यदि हम एक मिलीमीटर रक्त लें तो उसमें हमें 40 से 55 लाख कण मिलेंगे, यानी कि एक मिलीमीटर में ही इतने ज़्यादा मात्रा में कण मौजूद होते हैं।
इनके कारण ही हमें रक्त लाल रंग का नज़र आता है। एक मिलीमीटर में लाल रक्त कण चालीस से पचपन लाख होते हैं, इसलिए ब्लड का कलर जो होता है वो रेड होता है। ये कण शरीर के लिए दिन रात काम करते हैं। सांस लेने पर साफ हवा जो ऑक्सीजन तुम प्राप्त करते हो उसे शरीर के प्रत्येक हिस्से में पहुंचाने का काम इन कणों का ही है। तो ये रेड ब्लड सेल्स जो होते हैं, लाल रक्त कण, यही ऑक्सीजन हमारे पूरे शरीर में पहुंचाते हैं, ऐसा दीदी बताती है, डॉक्टर दीदी। इनका जीवन काल लगभग चार महीने का होता है। तो डॉक्टर दीदी बताती है कि इसका जो जीवन काल यानी कि आयु होता है इस लाल रक्त कण का बस चार महीने का होता है, उसके बाद ये नष्ट हो जाते हैं। चार महीने होते होते ये नष्ट हो जाते हैं, लेकिन एक साथ नहीं, धीरे धीरे, यानी कि सारे के सारे लाल रक्त कण एक साथ नहीं नष्ट होते हैं, बल्कि लगातार कुछ बनते रहते हैं और कुछ नष्ट होते रहते हैं। कुछ आज, कुछ कल, कुछ उसके अगले दिन, ऐसे नष्ट होते रहते हैं। तब तो कुछ ही महीनों में ये ख़त्म हो जाएंगे। कौन पूछ रहा है? ये अनिल पूछ रहा है। अनिल ने कहा ख़त्म हो जाना, समाप्त हो जाना। तो अनिल को आश्चर्य लगा, इस तरह से अगर रोज़ ही लाल रक्त कण समाप्त होते हैं तब तो इन्हें ख़त्म हो जाना चाहिए था शरीर में। यह सुनकर डॉक्टर दीदी मुस्कुराकर बोली, नहीं, ऐसा नहीं होता। शरीर में हर समय नए कण बनते रहते हैं और जो नष्ट कणों का स्थान ले लेते हैं। तो दीदी बताती है कि नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, हमेशा कुछ ना कुछ नया कण बनता है और कुछ नष्ट होता रहता है। हड्डियों के बीच के भाग मज्जा में ऐसे बहुत से कारखाने होते हैं जो रक्त कणों के निर्माण कार्य में सदा लगे रहते हैं। तो दीदी बताती है कि हमारे पीठ में जो रक्त मज्जा होता है उसके बीच में बहुत सारा कारखाना है जो लगातार लाल रक्त कण का निर्माण करते रहता है, जिसके कारण कि उसको वो क्या बोल रही है, कारखाने यानी फैक्ट्री बता रही है। हमारे हड्डियों के बीच जो मज्जा होता है उसको, बोन मैरो को वो कारखाना यानी कि फैक्ट्री बता रही है, जो लगातार निर्माण कार्य में लगा रह, लगे रहते हैं, ऐसे वो बता रही है। निर्माण कार्य मीन्स कोई भी बनाने का कार्य करने को निर्माण कार्य कहते हैं। इनके लिए इन कारखानों को प्रोटीन, लोह तत्व, विटामिन रूपी कच्चे माल की ज़रूरत होती है। तो जैसे फैक्ट्री में कोई भी चीज़ बनाने के लिए कच्चे माल की ज़रूरत होती है, इसी तरह से हमारे बोन मैरो यानी मज्जा में भी क्या क्या चीज़ की ज़रूरत होती है, उनको प्रोटीन, लोह तत्व मीन्स आयरन, प्रोटीन, आयरन और विटामिन्स कच्चे माल के रूप में ज़रूरत होता है। यह पौष्टिक आहार लेते हो, आ, हरी सब्जी, फल, दूध, अंडा और गोश्त में ये तत्व उपयुक्त मात्रा में होते हैं। तो डॉक्टर दीदी बोलती है कि अगर तुम हरी सब्जी, दूध, अंडा और गोश्त, गोश्त का मतलब होता है बच्चों मांस, अगर तुम मांस खाते हो तो उसमें ये सब कुछ उपयुक्त मात्रा में मौजूद होता है। आगे दीदी क्या बोलती है, यदि कोई व्यक्ति उचित आहार ग्रहण नहीं करता है।
कि अगर कोई व्यक्ति उचित मतलब होता है कि जितना सही मात्रा या ठीक ठाक मात्रा उसके शरीर के चा, लिए चाहिए उतना अगर आहार वो ग्रहण नहीं करता है तो इन कारखानों को आवश्यकता अनुसार कच्चा माल नहीं मिल पाएगा। आवश्यकता अनुसार में जितनी ज़रूरत है उतना कच्चा माल नहीं मिल पाएगा। नतीजा यह होता है कि रक्त कण बन नहीं पाते, रक्त में इनकी कमी हो जाती है। तो नत, नतीजा मीन्स परिणाम क्या होगा तब ऐसे में जितना रक्त कण बनना चाहिए उतना नहीं बन पाएगा और रक्त में लाल कणों की कमी हो जाएगी। लाल कणों की कमी, लाल कणों की इसी कमी को एनीमिया कहते हैं। तो जब इस तरह की कमी हो जाती है लाल रक्त कण की खून में, ब्लड में, तो उस बीमारी को एनीमिया कहा जाता है। आगे दीदी क्या बोल रही है? आ, उसके बाद अनिल पूछता है तो क्या संतुलित आहार लेने मात्र से एनीमिया से हम बच सकते हैं? अनिल ने सवाल किया। अनिल दीदी से सवाल पूछ रहा है कि क्या हम संतुलित आहार, बैलेंस डाइट अगर लेते रहें तो क्या हम एनीमिया से बच सकते हैं? दीदी बोली हाँ, यह कहना काफ़ी हद तक सही होगा। हाँ, ऐसा तो बहुत हद तक सही है, ऐसा हो होगा अगर आप बैलेंस डाइट लेते हो। यूँ तो एनीमिया बहुत से कारणों से हो सकती हैं। तो दीदी बताती है कि केवल एक ही यही कारण नहीं है, एनीमिया तो और भी बहुत कारणों से होता है, लेकिन हमारे देश में, बोल रही है दीदी, किंतु हमारे देश में इसका सबसे बड़ा कारण पौष्टिक आहार की कमी ही है। इसके अलावा इस रोग का एक बहुत बड़ा कारण होता है पेट में कीड़ा का हो जाना। ये कीड़ा प्रायः दूषित जल और खाद्य पदार्थों द्वारा हमारे शरीर में प्रवेश करते हैं। तो दीदी बताती है कि हाँ, अगर आप बैलेंस डाइट लेंगे तो बहुत हद तक आपके शरीर में एनीमिया नहीं होगा, लेकिन और भी कई कारण हैं एनीमिया का, जैसे कि अगर आप दूषित पानी या खाना ग्रहण करते हैं तो भी एनीमिया होने के चांसेस हैं, क्योंकि ऐसे में कीड़ा आपके पेट में हो जा सकता है, जिसके कारण आपको एनिम वो लाल ब्लड सेल्स को नष्ट कर देगा, खा जाएगा, तो जिसके कारण कि आप में ब्लड की कमी यानी कि रेड ब्लड सेल्स का कमी हो सकता है और आप एनीमिया के शिकार शिकार बन सकते हैं। तो दूषित का मतलब क्या होता है बच्चों? गंदा। तो गंदा जल और खाद्य पदार्थ का मतलब होता है खाने वाला कोई भी सामग्री को हम खाद्य पदार्थ कहते हैं। अतः इनसे बचने के लिए यह आवश्यक है कि हम पूरी सफाई से बनाए गए खाद्य पदार्थ ही ग्रहण करें, ऐसा दीदी बोल रही है। भोजन करने से पूर्व अच्छी तरह हाथ धो लें और साफ पानी ही पिएं। और हाँ, अनिल एक किस्म के कीड़े भी हैं जिनके अंडे ज़मीन की ऊपरी सतह में पाए जाते हैं। तो बोल रही इसके अलावा बच्चों आ, आ, अनिल को बोल रही है कि एक ऐसा कीड़ा का अंडा भी है जो कि ज़मीन की सतह पर पाया जाता है। इन अंडों से उत्पन्न हुए लार्वे त्वचा के रास्ते शरीर से शरीर में प्रवेश कर आंतों में अपना घर बना लेते हैं। लार्वा होता है अंडे से निकला हुआ किसी भी कीड़ा का छोटा रूप को हम लार्वा कहते हैं।
तो वो बोलती है उत्पन्न होना मीन्स पैदा होकर, अंडों से जो पैदा होकर के छोटे छोटे जीव निकलते हैं, किसी का भी बचपन वाला रूप जीव का, इंसेक्ट का, उसको हम लार्वा कहते हैं। तो वो हमारे शरीर से होते हुए वो हमारे आंत में पहुंचकर वहाँ अपना घर बना लेते हैं। इनसे बचने का सहज उपाय है कि शौच के लिए हम शौचालय का ही प्रयोग करें और इधर उधर नंगे पैर ना घूमें। तो बोल रही हैं डॉक्टर दीदी कि हाँ, एक तरीका है जिससे कि आप इन लार्वों से बच सकते हैं कि आप शौचालय के लिए सिर्फ शौचालय का, शौच के लिए शौचालय का ही उपयोग करें और साथ ही साथ कहीं पर भी नंगे पैर ना घूमें, जिससे कि ये कीड़ा आपके शरीर में ना प्रवेश करे त्वचा के माध्यम से। दीदी, यह तो बहुत ही महत्वपूर्ण बात बताई आपने, अनिल बोला। वह पल भर सोच में डूबा रहा, फिर बोला, आपने बताया था कि रक्त सफ़ेद कण और बिंबाणु भी होते हैं, शरीर में उनका क्या काम है? तो अब अनिल के मन में और जिज्ञासा हो रहा है कि आखिर ये सफ़ेद कण और बिंबाणु यानी प्लेटलेट्स क्या होता है। तो दीदी उससे वो क्या बोल रही है? दीदी बोली, सफ़ेद कण वास्तव में हमारे शरीर के वीर सिपाही हैं। वीर सिपाही का मतलब होता है बच्चों रक्षक, तो ये हमारे शरीर के रक्षक हैं। रोगाणु शरीर पर धावा बोलने की कोशिश करते हैं तो सफ़ेद कण उन, उनसे डटकर मुकाबला करते हैं और जहाँ तक संभव हो पाता है रोगाणुओं को भीतर नहीं आ, नहीं करने देते। तो दीदी ये बता रही है कि ये जो सफ़ेद रक्त कण होते हैं ये हमारे रक्षक हैं और ये कोशिश करते हैं, कोशिश मतलब ये हमेशा प्रयत्न करते हैं कि रोगाणु यानी कि कीटाणु जिसको कि हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म बोलते हैं वो हमारे शरीर में अंदर ना आ सके, उनको वो रोकने का काम करते हैं। बस संक्षेप में ये मान लो कि ये बहुत से रोगों से हमारी रक्षा करते हैं, ऐसा दीदी उसको बता रही है। कौन? सफ़ेद रक्त कण के बारे में बता रही है। और बिंबाणुओं का काम तो चोट लगने पर रक्त जमाव क्रिया में मदद करना है। रक्त के तरल भाग प्लाज्मा में एक विशेष किस्म की प्रोटीन होती है। तो दीदी बता रही है कि वो जो लिक्विड पार्ट होता है ब्लड का, उसमें एक स्पेशल टाइप का प्रोटीन होता है जो कि रक्त वाहिनियों की कटी फटी दीवार में मकड़ी के जाले के समान एक जाल बुन देता है। तो जब हमें चोट लगता है और ब्लड निकलना शुरू होता है तो प्लाज्मा में जो प्रोटीन मौजूद होता है वो क्या करता है, रक्तवाहिनी जो जाते रहता है उस रक्तवाहिनी में जाल जैसा वो बुन देता है। बिंबाणु इस जाले से चिपक जाते हैं। रक्तवाहिका क्या होता है बच्चों? रक्त की जो नली होती है, रक्त जिसमें बहता रहता है, धमनी जिसको बोलते हैं, उसे हम रक्तवाहिका यहाँ पर बोल रहे हैं। आगे दीदी बोलती है बिंबाणु यानी प्लेटलेट्स जो होते हैं इस जाले से चिपक जाते हैं, तो प्लेटलेट्स जा कर के इस जाले में अटक जाते हैं।
दीवार में आई दरार भर जाती है, जिससे रक्त बाहर निकलना बंद हो जाती है। तो रक्त के दीवार में जो छेद बन गया रहता है वो इस प्लेटलेट से आकर के जाम हो जाता है और रक्त का निकलना बंद हो जाता है। अनिल बोला, दीदी लेकिन घाव गहरा लेकिन घाव गहरा हो तब तो खून बहता ही चला जाता है। तो अब अनिल बोल रहा है कि हाँ, ऐसा तो थोड़ा बहुत चोट लगने पर ऐसा हो सकता है, लेकिन अगर गहरा चोट लग जाए, घाव हो जाए, तब तो खून लगातार बहता ही रहेगा। हाँ, ऐसे समय में उस व्यक्ति को जल्दी से डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए। ज़रूरत ज़रूरत समझ समझने पर ऐसी स्थिति से निपटने के लिए कुछ टाँके भी लगाने पड़ सकते हैं, किंतु डॉक्टर के पास पहुँचने तक के समय में चोट के स्थान पर कसकर एक साफ कपड़ा बांध देना चाहिए। ये सब कुछ दीदी जानकारी उसको देती है। दबाव पड़ने से रक्त का बहना कम हो जाता है, जो उस व्यक्ति के लिए काफ़ी लाभप्रद है। दीदी बोलती है अगर आप कपड़ा से उस जगह को बांध दोगे तब तक जब तक कि डॉक्टर के पास जा रहे हो, तो कपड़े के दबाव के कारण क्या होगा कि उसमें खून का बहना कम हो जाएगा, जिसके कारण बहुत ज़्यादा खून शरीर से नहीं निकल पाएगा, जो कि उस आदमी के लिए काफ़ी लाभप्रद होगा। लाभप्रद का मतलब होता है उसके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा, उसका जीवन बच जाएगा। आगे दीदी फिर क्या बता रही है, किंतु दीदी बोल रही है किंतु अगर बहुत अधिक रक्त बह जाए तो उसे रक्त चढ़ाने की ज़रूरत भी पड़ सकती है, दीदी ने समझाते हुए कहा। यानी कि अलग से बाहर से उसे उसके शरीर में रक्त भेजने की ज़रूरत हो सकता है, ऐसा दीदी बोली, अगर ज़्यादा ब्लड निकल जाए तो। अनिल ने कहा, क्या ऐसे समय में किसी भी व्यक्ति का खून काम आ सकता है? तो अब अनिल के मन में और जिज्ञासा आ रहा है कि क्या किसी का भी खून किसी को दिया जा सकता है। दीदी बोली, अनिल, हर किसी का रक्त एक सा नहीं होता। कुछ विशेष गुणों के आधार पर रक्त को चार मुख्य वर्गों में बांट दिया गया है। दीदी बता रही है कि नहीं नहीं, ऐसा नहीं हो सकता है, हर एक का ब्लड जो है अलग अलग तरह का होता है और उनको चार कैटेगरी में बांटा गया है। ज़रूरतमंद व्यक्ति के रक्त समूह की जांच करने के बाद उसे उसी रक्त समूह का रक्त चढ़ाया जाता है। तो उस व्यक्ति का जो ब्लड ग्रुप है उसका जांच किया जाता है जिसको ज़रूरत है, और उसके बाद उसी तरह का ब्लड ग्रुप वाला किसी से ब्लड लेकर उसके शरीर में चढ़ाया जाता है, यानी कि डाला जाता है, चढ़ाने में डाला जाता है। लेकिन ज़रूरत के समय उसी रक्त समूह का कोई व्यक्ति मिले ही नहीं, तब अनिल ने पूछा। तो अनिल फिर पूछ रहा है कि अगर उस समय वो उस ब्लड ग्रुप का कोई आदमी आपको ना मिले तब क्या होगा। ऐसी आपात स्थिति के लिए ब्लड बैंक बनाए गए हैं। तो दीदी बताती है कि अच्छा, ऐसा कोई बात नहीं है, ऐसी आपात स्थिति यानी कि आपात स्थिति का मतलब होता है अचानक मुश्किल पड़ना, तो इसके लिए सरकार ब्लड बैंक बनाए रहते हैं, ऐसा अस्पतालों में रहता है, ऐसा दीदी बता रही है।
प्रायः हर बड़े अस्पताल में इस तरह के बैंक होते हैं जहां सभी प्रकार के रक्त समूहों का रक्त तैयार रखा जाता है, किंतु इन ब्लड बैंकों में रक्त का भंडार सुरक्षित रहे इसके लिए एक आवश्यक है कि हम समय समय पर रक्तदान करते रहें। तो दीदी बोलती है इस तरह की भंडार, ब्लड का भंडार, भंडार का मतलब होता है बड़ी मात्रा में मौजूद होना। तो बड़ी मात्रा में किसी अस्पताल में ब्लड मौजूद रहे आपात स्थिति के लिए, इसके लिए ज़रूरी है कि हर आदमी समय समय पर अब ब्लड का दान करता रहे, रक्त का दान करता रहे। आवश्यक का मतलब होता है ज़रूरी। क्या मैं भी रक्तदान कर सकता हूँ? अनिल ने पूछा। नहीं, अभी तुम छोटे हो, अठारह वर्ष से अधिक उम्र के स्वस्थ व्यक्ति ही रक्तदान कर सकते हैं, ऐसा दीदी बता रही है। एक समय में उनके लगभग 300 मिलीलीटर रक्त ही लिया जाता है, तो एक बार में एक आदमी से सिर्फ इतना ही ब्लड ले सकते हैं, ऐसा दीदी बोल रही है। प्रायः यह समझा जाता है कि रक्तदान करने से कमजोरी हो जाएगी, किंतु यह विचार बिल्कुल निराधार है। निराधार का मतलब होता है बच्चों बिना आधार का, जिस जो कि ऐसे अफवाह के तौर पे फैलाया जाता है। तो रक्तदान करने से कोई कमजोरी नहीं होगी, ऐसा दीदी बोल रही है। हमारा शरीर इतना रक्त तो कुछ ही दिनों में बना लेता है। वैसे भी शरीर में लगभग पाँच लीटर खून होता है। इनमें से यदि कुछ रक्त किसी ज़रूरतमंद व्यक्ति के लिए जीवन दान बन जाए तो इससे बड़ी बात क्या होगी। दीदी समझाते हुए बोलती है कि पाँच लीटर हमारे अंदर ब्लड मौजूद होता है, अगर उसमें से थोड़ा ब्लड आप किसी को देकर जान बचा सकते हैं तो इसमें नुकसान ही क्या है, फिर तो आपके शरीर में ब्लड बन ही जाएगा कुछ ही दिन में। आगे दीदी क्या बोलती है, आ, फिर अनिल बोलता है फिर तो बड़ा होने पर मैं नियमित रूप से रक्तदान किया करूँगा। नियमित का मतलब होता है बच्चों नियम अनुसार, यानी लगातार कोई चीज़ एक ही रूटीन में करना। तो अनिल बोल रहा है बड़ा होकर के मैं लगातार नियमित रूप से ब्लड का दान करूँगा, ब्लड डोनेट करूँगा। शाबाश अनिल, डॉक्टर दीदी ने अनिल की पीठ ठोकते हुए कहा। तो डॉक्टर दीदी काफ़ी खुश होती है और पीठ ठोकना का मतलब होता है शाबाशी देना, तो वो उसे शाबाशी देते हुए बोलती है कि बहुत अच्छे बच्चे, आप अच्छी सोच रखते हैं। इस तरह से बच्चों यतीन अग्रवाल जी के द्वारा लिखा हुआ यह निबंध समाप्त होता है। उम्मीद है आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया होगा। तो आप क्या करें, कृपया आप वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट भी करें और अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को दबाएं ताकि मेरा पहला वीडियो सब्सक्राइबर होने पर आपके पास ही पहुंचे। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।